दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे extortion by wife and her family, कैसे फेक केसेस Dowry Harassment के, डोमेस्टिक वायलेंस के या मेंटेनेंस के केसेस हस्बैंड और इन लॉज के अगेंस्ट फाइल करके जो वाइफ है या फिर उसके फैमिली मेम्बर्स हैं, कैसे हस्बैंड से मनी एक्सटॉर्ट करते हैं, कैसे वो सेटलमेंट के अगेंस्ट बहुत ह्यूज एक एलिमनी मांगते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे और कैसे हस्बैंड जो है अपने राइट्स के लिए कंटेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर जनरल सिनेरियो बात करें, हस्बैंड और उसके फैमिली मेम्बर्स को बहुत से फॉल्स केसेस में, जैसे 498A, 406, 354, 354A, 376, 377, 323, even और भी बहुत सारे सेक्शंस में फॉल्स केसेस उनके अगेंस्ट फाइल किए जाते हैं। मेंटेनेंस मांगी जाती है 125 सीआरपीसी में, ये शो करके कि हस्बैंड बहुत ज़्यादा अर्न करता है और वाइफ अर्न नहीं कर रही है, छुपाया जाता है, कंसील किए जाते हैं फैक्ट, और मेंटेनेंस मांगी जाती है। डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में भी हस्बैंड और उसके फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव्स के अगेंस्ट फॉल्स कंप्लेंट कि उन्होंने मानसिक तौर पे या शारीरिक तौर पे भी उनको एक तरह से आ, प्रताड़ना दी है। डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के जो इंग्रेडिएंट्स है वो मैच करके कंप्लेंट्स फाइल की जाती है। एलिगेशंस लगाए जाते हैं कि हस्बैंड के जो फादर हैं, ब्रदर हैं, उनके करेक्टर के ऊपर कि उन्होंने उनको मॉलेस्ट करने की कोशिश की या किसी भी तरह के ऐसे रिडिकुलस से आप देखेंगे एलिगेशंस लगे होते हैं। हस्बैंड के ऊपर भी एलिगेशन होते हैं कि उसके मैरिज के बाहर अलग-अलग फीमेल्स के साथ इलिसिट रिलेशंस हैं। कंप्लेंट जो है एम्प्लॉयर्स को भी की जाती है हस्बैंड के कि आप इसको नौकरी से निकाल दो या फिर मेंटेनेंस मुझे दी जाए इसकी सैलरी में से, और उसको डिफेम करने के लिए। और बहुत बार तो जो फीमेल्स होती हैं, वाइफ्स होती हैं, वो लेटर्स भी सेंड करती हैं मे बी नेबर्स को या फिर फैमिली फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, और उनको बताती है कि देखिए मेरे साथ कितना बुरा किया है। जस्ट उसके लिए क्या होता है कि उसको बिल्कुल अच्छे से हस्बैंड को प्रेशराइज करने के लिए। तो मुद्दा ये उठता है कि क्यों किया जाता है। एक बात तो साफ है कि इतनी लिटिगेशन अगर कोई फेस कर रहा है या हो रही है तो एक बात तो चीज़ है कि रिकन्सिलेशन तो पॉसिबल है नहीं, तो फिर इतनी बात को क्यों बढ़ाया जाता है? तो उसका सिंपल एक रीज़न है एक्सटॉर्शन। उनका मेन मोटिव क्या होता है कि इतनी ज़्यादा लिटिगेशन, इतनी ज़्यादा डेफेमेशन कर दी जाए कि हस्बैंड और उसके फैमिली मेम्बर इतने परेशान हो जाए, इतने प्रेशराइज हो जाए कि वो उनको एक बहुत बड़ी एलिमनी, जिसको हम फॉर्मल लैंग्वेज में एलिमनी बोलते हैं, अदरवाइज़ वो ब्लैकमेलिंग ऐसे करते हैं कि उनको वो पैसा दे दिया जाए just to settle the cases. तो इसी त-, इसीलिए ये जो एलिमनी जो है वो मांगते हैं, और एलिमनी के नाम पे वो एक तरह से उसको ब्लैकमेल करके एक्सटॉर्शन जो है मनी वो मांग रहे होते हैं, क्योंकि उनको वो ये होता है कि हाँ 498A या 406 का अगर केस हो गया है तो हस्बैंड उसमें अरेस्ट भी हो सकता है, फैमिली मेम्बर्स अरेस्ट हो सकते हैं, उनकी अगर सरकारी नौकरियां हैं तो उनके ऊपर भी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन सब चीज़ों का वो फ़ायदा उठा रहे होते हैं। तो एक्सटॉर्शन कैसे एक तरह से रेमेडी बन सकती है हस्बैंड के लिए, उसके फैमिली मेम्बर्स के लिए? तो एक्सटॉर्शन अगर मैं बात करूँ 383 IPC में एक्सटॉर्शन को डिफाइन किया गया है, इंडियन पिनल कोड सेक्शन 383।
तो अगर हम देखें इसकी अगर लैंग्वेज देखें तो टेक्निकल है थोड़ी, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो इसमें बताया गया कि अगर कोई भी पर्सन इंटेंशनली एक ऐसा माहौल क्रिएट करता है जहां पर कोई पर्सन, अ, अ, सामने वाला डर के मारे, किसी इंजरी के डर में डिसऑनेस्टली उसको इस तरह से उसको परेशान कर दिया जाता है, इंजरी के डर से किसी भी तरह का डर उसके मन में बैठा दिया जाता है कि वो कोई वैल्यूएबल सिक्योरिटी या फिर प्रॉपर्टी उसको दे दे, जो भी ये फियर क्रिएट कर रहा है वो उसको वैल्यूएबल सिक्योरिटी एक तरह से दे दे। ऐसा फियर अगर जो कोई क्रिएट कर रहा है तो उसको हम बोलेंगे कि वो एक्सटॉर्शन कर रहा है, एक्सटॉर्ट कर रहा है पैसा। तो 383 IPC में वो ऑफेंस है। जैसे एक एग्जांपल भी दिया है, ये इंडियन पिनल कोड्स में ही, अ, दिया हुआ है सारी चीज़ें कि A threatens to publish a defamatory libel concerning Z unless Z gives him money, कि जब तक जेड उसको पैसा नहीं दे देगा तो वो उसको एक तरह से, अ, धमकी देता है कि मैं तुम्हारे बारे में कुछ डेफेमेटरी कुछ छाप दूंगा, पब्लिश कर दूंगा। तो जेड उसको पैसा दे देता है तो वो एक्सटॉर्शन है। वो जेड को एक तरह से फोर्स करता है, इंड्यूस करता है कि पैसा दे नहीं तो मैं छाप रहा हूँ, तो वो इसका मतलब एक्सटॉर्शन जो है वो कमिट कर रहा है। इसकी जो पनिशमेंट है वो सेक्शन 384 IPC में मेंशन है। 383 में ऑफेंस डिफाइन किया गया है, 384 में पनिशमेंट मेंशन की गई है। इसमें बोला कि कोई भी अगर एक्सटॉर्शन इस तरह से करता है तो उसको 3 साल तक की सज़ा या फाइन या दोनों हो सकते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी सज़ा है अगर ये एक्सटॉर्शन कोई कर रहा है। 385 में क्या है, एक तरह से अटेम्प्ट को डील किया गया है कि मान लीजिए वो पूरी एक तरह से इंग्रेडिएंट आपके पास हो सकता है, हस्बैंड के पास मान लो उन्होंने कंप्लेंट्स में कई चीज़ें लिखी है, हो सकता है हस्बैंड प्रूव ना कर पाए कि हाँ कि इन्होंने एक्सटॉर्शन के हर इंग्रेडिएंट पूरे हो गए, बट अटेम्प्ट तो किया गया है। तो 385 में एक तरह से अटेम्प्ट को डील किया गया है कि कोई भी पर्सन एक्सटॉर्शन करने के लिए अगर किसी को डराता है या फिर अटेम्प्ट भी करता है कि उसको डराने की, उसको इंजरी की, अ, इंजरी का कोई डर दिखाता है, उस केस में भी पनिशमेंट है, बट वो पनिशमेंट यहाँ सिर्फ 2 साल की ही है, या फाइन या दोनों। तो एक्सटॉर्शन अगर पूरा इंग्रेडिएंट मिलते हैं तो 3 साल तक की सज़ा है, अगर सिर्फ अटेम्प्ट है तो 385 में आएगा वो और 2 साल तक की सज़ा है। तो इस केस में कैसे कर सकता है हस्बैंड, जो भी, अ, उनके पास पिटिशंस हैं, कंप्लेंट्स जो वाइफ ने फाइल की हुई है, उन सबको फोटोकॉपी करवाए और उसके बाद क्या है कंप्लेंट बनाए अंडर सेक्शन 383, 384, 385 और सारे एलिगेशंस जो भी उन्होंने किए हैं उनका काउंटर करते हुए लिखे, वहाँ पर एविडेंस लगाए कि कैसे वो झूठे एलिगेशन है और कैसे वो उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं, और उसके बाद कोर्ट में वो सबमिट कर दे। तो इसके बाद होगा क्या, अगर हम बोलें कि बेनिफिट क्या होगा हस्बैंड को, तो ये तो बहुत मुश्किल होता है कि वाइफ की कन्विक्शन हो, ठीक है, या उसके फैमिली मेम्बर्स के अगेंस्ट भी कंप्लेंट कर सकते हैं अगर उन्होंने भी कोई स्टेटमेंट दी है इस तरह की, तो कन्विक्शन होना थोड़ा मुश्किल है because biased laws हैं हमारे, जजेस भी बायस्ड होते हैं, बहुत बार सिंपैथी फीमेल के साथ होती हैं। तो बट ये जो केस होंगे आपके वो फीमेल्स के ऊपर, वाइफ्स के ऊपर जो है एक प्रेशर जरूर क्रिएट करेंगे, मेंटल प्रेशर उसके फैमिली मेम्बर्स के भी, कि कहीं अगर कुछ अगर ऐसा हो गया कि कोई चीज़ प्रूव हो जाती है उनके अगेंस्ट तो उनको भी सज़ा हो सकती है। तो एक तरह से मेंटल प्रेशर ज़रूरी है क्रिएट करेंगे। इस कन्विक्शन होती है नहीं होती है वो बहुत बात की बात है, क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता है लिटिगेशन में। तो डिपेंडिंग ऑन the case हम ये भी नहीं बोल सकते कन्विक्शन होगी ही नहीं कभी, लॉ है आपके फेवर में, बट हाँ ये मैं बोल सकता हूँ कि जजेस कई बार रिलक्टेंट होते हैं वाइफ्स को एक तरह से पनिश करने में। वो बोलते हैं ठीक है ये परेशान थी, इन्होंने केस कर दिया, अब आप सेटल कर दो, पैसा दे दो इनको और म्यूचुअल कंसेंट से डिवोर्स ले लो या साथ रहने लग जाओ। तो जजेस का माइंडसेट ये रहता है। तो कन्विक्शन हो सकती है depending on the facts of the case, plus कैसे आप कितने उसको एक तरह से बेस्ट पॉसिबल वे में आप कंटेस्ट करो। तो अगर आप कंटेस्ट करोगे तभी आपको कुछ मिल पाएगा। बहुत सारे मेरे पास ऐसे क्लाइंट्स हैं जो कहते हैं कि हमने नहीं करना, पता नहीं कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो सबसे मेरी एडवाइस यही रहती है कि अगर आप कंटेस्ट करेंगे तभी आपको मिलेगा। अगर आप घर बैठे रहेंगे और ये सोचेंगे कि लॉज भी मेरे अगेंस्ट है, सर्कमस्टांसेस मेरे अगेंस्ट है, तो कुछ नहीं मिलेगा। ये सिर्फ एक मेंटल गेम है। अगर आप प्रेशराइज कर सके उनको तो बहुत जल्दी आपका कोई ना कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, राइट। तो जितने भी आप लोग अगर कोई केस कंटेस्ट कर रहे हैं तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी जितना प्रेशराइज कर सकें उतना जल्दी आपको फ्री फ्रीडम मिल जाएगा। जस्टिस के लिए आपको कंटेस्ट करना ही पड़ेगा, फाइट करनी ही पड़ेगी। और अगर आपके आसपास भी कोई इस तरह के केसेस में इन्वॉल्व है तो आप भी उनको गाइड कर सकते हो, अवेयरनेस आप दे सकते हो उन्हें। कोई कंसल्टेशन अगर हमारे बिहाफ पे चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो थ्रू फ़ोन और व्हाट्सएप। पिटीशन ड्राफ्टिंग में कोई हेल्प चाहिए आपको, जजमेंट सर्चिंग में कोई आपको चाहिए कोई कोई भी हेल्प या कोई गाइडेंस चाहिए आपको कि किस स्टेज पे कैसे आपको डील करना चाहिए डिफरेंट कोर्ट्स में, उसके लिए भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं और कोई फीडबैक या कोई क्वेरी है आपकी तो आप पोस्ट कर सकते हो। Thank you very much.